लिखा हुआ है from the following particular of the income of Shri Ram Gopal. Shri Ram Gopal की इनकम है, ठीक है। Compute his taxable income under the head income from other sources for the year ended 31 March 2022। 31 मार्च 2022 को जो साल खत्म हो रहा है उसमें श्री राम गोपाल की अन्य संसाधनों से, Income from other sources से इनकम को कंप्यूट कीजिए, इनकम की गणना कीजिए। ओके, कर देते हैं। Computation of income from other sources, computation of income from other sources for the assessment year 2022-23। Previous year कौन सा हो जाएगा? 2021-22। अब यहाँ क्या क्या दिया हुआ तो देखिए, सबसे पहले दे रखा है अपन को first point, he owns in a Myanmar, Myanmar एक कंट्री है ना, an agricultural land. Agricultural land कहाँ है? म्यांमार में, आउटसाइड इंडिया। अगर एग्रीकल्चरल लैंड इंडिया में हो और वहाँ से अगर आपको कोई भी इनकम होती है, एग्रीकल्चरल इनकम, कृषि आय होती है तो एग्जम्प्ट है। बट आउटसाइड इंडिया से कोई एग्रीकल्चरल लैंड से कोई भी आपको एग्रीकल्चरल एक्टिविटी चाहे नॉन एग्रीकल्चरल एक्टिविटी से आपको इनकम प्राप्त होती है तो वो क्या होती है? टैक्सेबल होती है। तो ये म्यांमार जो है वहाँ से एग्रीकल्चरल लैंड पर उसको पच्चीस हजार रुपए की क्या हुई, कमाई हुई, इनकम हुई। तो agricultural income from agricultural land in Myanmar, तो फर्स्ट हो जाएगा income from agricultural land in Myanmar, कितनी? पच्चीस हजार की। ये कि अगर इंडिया की, अगर इंडिया में कोई एग्रीकल्चरल लैंड होती और उससे एग्रीकल्चरल इनकम होती तो वो एग्जम्प्ट हो जाती। मैं फिर कह रहा हूँ, इंडिया में अगर कोई एग्रीकल्चरल लैंड होती और उससे कौन सी इनकम होती? एग्रीकल्चरल इनकम होती, कृषि आय होती, तो वो एग्जम्प्ट हो जाती। लेकिन बाहर है एग्रीकल्चरल लैंड और बाहर से इनकम हो रही है एग्रीकल्चरल, तो वो नॉन टैक्सेबल है, सॉरी वो टैक्सेबल है, एग्जम्प्ट नहीं होती। ओके ठीक। लेकिन अगर कोई बोले सर इंडिया में कोई एग्रीकल्चरल लैंड है, कृषि भूमि, वहाँ से एग्रीकल्चरल कृषि आय हो तो एग्जम्प्ट, लेकिन नॉन एग्रीकल्चरल इनकम हो तो, मतलब खेती बाड़ी नहीं कर रहे, ऐसे ही कोई किराए पे दे दी उस लैंड को, है ना, तो फिर वो टैक्सेबल है। Agricultural income in agricultural income from agricultural land in India, Bharat के अंदर कृषि भूमि से कृषि आय, एग्रीकल्चरल इनकम एग्जेम्प्ट होती है। ओके, यहां देखो, ये इसलिए बोल रहा हूं, आगे देखो क्या लिखा हुआ है। He is also a plot of land. पहली बात लैंड का प्लॉट है, प्लॉट एग्रीकल्चरल लैंड नहीं है, आगरा में है, which has been let out for the storing non agricultural good 1000 per month. Plot पड़ा है, नॉन एग्रीकल्चरल एक्टिविटी के दे दिया, गैर कृषि जो सामान होता है उसको रखने के लिए दिया, एग्रीकल्चरल एक्टिविटी के लिए नहीं दिया। अगर एग्रीकल्चरल के देता तो फिर एग्जेम्प्ट हो जाता, नॉन एग्रीकल्चरल है तो टैक्सेबल हो जाएगा। <coughs> रेंट फ्रॉम प्लॉट, <coughs> सॉरी, इसका मैं एक चार्ट भी बनवा दूंगा अभी आपको एग्रीकल्चरल वाले का, ठीक है। <coughs> सॉरी, 1000 पर मंथ है तो 12 महीने का कितना हो गया, 12,000। Sorry sorry sorry. He also has another plot of land on which village market are held. एक और प्लॉट है, उस प्लॉट के ऊपर भी एग्रीकल्चरल एक्टिविटी नहीं हो रही, गांव का जो मार्केट है वो उस प्लॉट पे है, यानी कि बाजार बना हुआ है और किराया लेता होगा वो। This land fetch him an income of 25,000 per month नहीं है, ड्यूरिंग द ईयर। ओके, <clears throat> तो इनकम फ्रॉम प्लॉट जहां पर क्या है, विलेज मार्केट है, तो ये नॉन एग्रीकल्चरल एक्टिविटी हो गई। 2500 रुपए पर एनम है, प्रति वर्ष है, मंथ नहीं है, तो 12 से मल्टीप्लाई मत कर देना। ओके, इसका बोलो तो मैं एक चार्ट बनवा देता हूं। देखो, <clears throat> अगर आपकी एग्रीकल्चरल लैंड है, लैंड, तो हम पता करते हैं वो एग्रीकल्चरल लैंड कहां से है, इन इंडिया, आउटसाइड इंडिया।
ओके, अगर इन इंडिया हो तो उस लैंड से क्या इनकम हो रही है? अगर उस लैंड से एग्रीकल्चरल इनकम हो रही है, क्या हो रही है? एग्रीकल्चरल इनकम, तो, तो वो हो जाती है एग्जम्प्ट। कृषि आय एग्जम्प्ट है, लेकिन वहाँ से होती है non agricultural income. Agricultural land से नॉन एग्रीकल्चरल इनकम होती है और इंडिया के अंदर है तो वो जाती है टैक्सेबल। आउटसाइड इंडिया है उससे चाहे आपको एग्रीकल्चरल इनकम हो चाहे नॉन एग्रीकल्चरल इनकम हो, दोनों ही क्या होती है? टैक्सेबल, टैक्सेबल। ये है मामला, ठीक है। अब समझ में आ गया होगा आपको। नेक्स्ट आगे देखते हैं और क्या। During the previous year, previous year यानी कि हमारा जो 21-22 है उसमें he gave a management consultancy service number of entrepreneurs. Entrepreneur कौन होते हैं? जो बड़े-बड़े बिजनेसमैन होते हैं, बड़े भी हो सकते हैं छोटे भी हो सकते हैं। एंटरप्रेन्योर होते हैं जो रिस्क लेते हैं, कुछ नया करते हैं। <clears throat> तो एंटरप्रेन्योर जो है उनको इसने जो है थोड़ा सा गाइड वाइड किया और वहाँ से इसको कंसल्टेंसी फीस मिली कितनी? 75,000 रुपए की। तो ये Income from other sources में, ये सैलरी तो है नहीं। तो management consultancy fees, management consultancy fees कितनी? 75,000। <clears throat> Okay, next, he has a quarry in Jaipur. देखो उसकी जयपुर में एक पत्थर की खान है, मतलब माइन है एक, मतलब he has a let it out to mister A, और उसने वो खान मिस्टर ए को दे दी। ये कौन है हमारा? मिस्टर रामगोपाल। रामगोपाल के पास में एक माइन है, एक खान है, और उसने वो खान किसको दे दी? मिस्टर ए को। फ्री में नहीं, उसके बदले में मिस्टर ए से ये क्या लेगा? रॉयल्टी लेगा। रॉयल्टी कितनी है? 25 पैसा, <clears throat> 25 पैसा है, रुपए नहीं है, पर टन। कि मिस्टर ए जितना भी उससे निकालेगा सामान, तो पर टन, <clears throat> एक टन निकालेगा तो 25 पैसा रॉयल्टी किसको होगी? रामगोपाल को पैसा मिलेगा, क्योंकि खान उसकी है। ओके, स्टोन <clears throat> रेज्ड, जो भी स्टोन रेज की जाएँगे, 10,000 टन का प्रीवियस ईयर के अंदर प्रोडक्शन हुआ, तो 10,000 टन मल्टीप्लाई कर देंगे 25 पैसा, तो पता चल जाएगा रॉयल्टी कितनी। ये incurred an expenditure 400 in connection with the earning of royalty, और <clears throat> इसके अंदर उसने 400 रुपए खर्च भी किए। किसने? मिस्टर रामगोपाल ने। ओके, तो देखिए रॉयल्टी इनकम कितनी? दस हजार ton multiply by point two five, पच्चीस पैसा, तो ये हो जाएगा पच्चीस सौ रुपए। उसमें से लेस कर दो एक्सपेंसेस इंकर्ड, कितने खर्चे किए, वो किए चार सौ रुपए के, वो लेस हो जाएंगे तो इक्कीस सौ रुपए क्या हो जाएगा टैक्सेबल, इक्कीस सौ रुपए टैक्सेबल। <clears throat> आगे <clears throat> amount received and as advance for transfer of capital asset forfeiture 50,000 due to forfeiture of the contract. देखो इसको क्या करना था, कोई एसेट बेचनी थी, तो एसेट बेचनी थी ना, तो सामने वाले भाई ये राम गोपाल जो एसेट बेच रहा था, तो सामने वाले ने कुछ एडवांस पैसे दे दिए। एडवांस पैसे कितने दे दिए? पचास हजार रुपए, जिसको पेशगी बोलते हैं, है ना, एडवांस देना पड़ता है ना बुक कराने के लिए, तो वो पचास हजार रुपए सामने वाले ने दे दिए। किसको? राम गोपाल को। राम गोपाल को पचास हजार रुपए मिल गए। बाद में वो जमीन बिकी नहीं पाई या वो एसेट बिकी नहीं पाई, क्यों? दोनों के बीच में कोई सहमति नहीं बनी। तो वो जो पेशगी होती है, एडवांस मनी होती है, वो वापस नहीं की जाती उसको। वो सामने वाला जो राम गोपाल है वो उसको फॉरफीचर कर लेगा, जब्त कर लेगा, भाई तेरी गलती क्यों नहीं खरीद रहा है, पहले बुक कराया है क्यों? तो वो कितनी है? ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। ये वाला पॉइंट मैंने लिखा है, सॉरी पचास हजार, ये वाला पॉइंट मैंने लिखाया भी था। लिखेंगे क्या? Advance amount forfeiture, advance amount received, advance amount जो रिसीव हुआ था उसको फॉरफीचर कर लिया, एडवांस अमाउंट फॉरफीचर, फॉरफीचर मतलब जब्त कर लिया, कितना? पचास हजार। बस इतने पॉइंट है। अब टोटल कर लो इसकी, इसकी टोटल करोगे तो पच्चीस हजार प्लस बारह हजार प्लस पच्चीस सौ प्लस पचहत्तर हजार प्लस इक्कीस सौ प्लस पचास हजार, ये आ रहा है <clears throat> one lakh sixty six thousand six hundred. ये आ गई <clears throat> total income from other sources. ठीक है, बताओ।